आप सभी साथियों को सबसे पहले जय भीम जय भारत। आज मैं आपसे एक ज़रूरी मुद्दे पर बात करने के लिए आया हूं और एक सबसे बड़ी खबर लेकर आया हूं जो कि रमन वाल्मीकि जी से संबंधित है। और आखिर रमन वाल्मीकि जी के मामले को लेकर बहुजन समाज क्या कुछ करने जा रहा है, बहुजन समाज के व्यक्ति क्या कुछ करने जा रहे हैं और Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी ने पुलिस प्रशासन पर क्या कुछ आरोप लगाया है और क्या कुछ सरकार से मांग की है, वो सब कुछ आज की आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो आप इस वीडियो को आखिरी तक देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर बहुजन समाज के व्यक्ति तक ज़रूर पहुंचाएं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे कि हर बहुजन समाज से जुड़ी खबर आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। साथियों, मामला मैं आपको पूरा समझाने की कोशिश करता हूं। साथियों, मामला YamunaNagar से है। YamunaNagar में जो कि एक रमन वाल्मीकि नाम का युवा था और वो उसकी जो कि डेथ हो गई। डेथ होने के बाद जो कि उसके परिवार वाले थे, परिवार वालों ने पुलिस प्रशासन पर आरोप लगाया है कि पुलिस प्रशासन ने जहर पिलाकर हमारे बेटे को मार दिया, यानी बेटे की जान पूछकर पुलिस प्रशासन ने आरोप लगाया कि हमारा बेटा जो कि हमारे घर का जो कि सदस्य था, रमन वाल्मीकि था, वो अपने आप नहीं मरा, वो पुलिस प्रशासन की मिली भगत से मारा गया है, ऐसा परिवार वालों ने आरोप लगाया है। फिर बहुजन समाज क्या मांग करता है वो सब कुछ भी अब हम आपको बताते हैं। बहुजन समाज का कहना है अगर लॉकडाउन नहीं होता तो हम बड़े से बड़ा आंदोलन करते और हम एक मांग और करते हैं प्रशासन से। प्रशासन से बहुजन समाज ये मांग कर रहा है, प्रशासन से ये बोल रहा है कि सीबीआई जांच होनी चाहिए इस मामले में और ईमानदारी से जांच होनी चाहिए और पीड़ित परिवार को न्याय मिलना चाहिए, यानी रमन वाल्मीकि जी को न्याय मिलना चाहिए। और साथ में Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी ने पुलिस प्रशासन पर क्या आरोप लगाया है वो सब भी हम आपको बताते हैं। साथियों, Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी बोल रहे हैं लॉकडाउन को पुलिस जुल्म का जरिया बना बैठी है। YamunaNagar जिला खेल बंद रमन जेल में बंद रमन वाल्मीकि की मौत संदिग्ध है, पुलिस पर जहर देकर मरवाने का आरोप है। रमन वाल्मीकि की हत्या बर्दाश्त नहीं की जाएगी, दोषी अधिकारियों को बर्खास्त कर कर मामले की जांच कराई जाए, परिवार को जांच सीबीआई तरीके से कराई जाए और परिवार को इंसाफ मिलना चाहिए, ऐसा Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी का कहना है कहना है। और Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी ने बोला है जो भी अपराधी हैं उनको बर्खास्त किया जाए और पुलिस जो कि लॉकडाउन को जुल्म का जरिया बना बैठी है, ऐसा भी Bhim Army चीफ चंद्रशेखर आज़ाद जी का कहना है। साथियों, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, एकजुट हों और इस आवाज़ को ऊपर मंजिल तक ले जाएं, क्योंकि हम ही लोग आपकी आवाज़ उठा पाएंगे, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया कभी भी बहुजन समाज से संबंधित खबर नहीं दिखाती। तो आपका ये हक बनता है आप इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय भीम जय भारत। फिर मिलते हैं एक नई खबर के साथ।